आप सभी यहाँ उपस्थित।
तो सीधे तस्वीरें हम आपको Uttar Pradesh के Balrampur की दिखा रहे हैं, जहां पर प्रधानमंत्री मोदी का काफिला पहुंच गया है। थोड़ी देर बाद ही पीएम मोदी सरयू नहर राष्ट्रीय परियोजना का उद्घाटन करेंगे। 14 लाख हेक्टेयर से ज्यादा भूमि की सिंचाई के लिए इस परियोजना के बाद लोगों को वहां पर पानी मिलेगा। लगभग 29 लाख किसानों को इस परियोजना से फायदा होगा। पीएम मोदी का काफिला Balrampur पहुंच गया है। थोड़ी देर बाद ही यह कार्यक्रम उद्घाटन का शुरू होने वाला है। खुद इस कार्यक्रम में Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी पहुंचे हुए हैं। तो पीएम मोदी Uttar Pradesh के Balrampur पहुंच गए हैं। देश की सबसे बड़ी नहर परियोजना इसे कहा जा रहा है, सरयू नहर राष्ट्रीय परियोजना, जिसका खुद उद्घाटन देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी थोड़ी देर बाद करने वाले हैं। इस परियोजना को देश की सबसे बड़ी परियोजना कहा जा रहा है। 14 लाख हेक्टेयर से ज्यादा भूमि की सिंचाई के लिए पानी मिलेगा इस परियोजना की वजह से। लगभग इस क्षेत्र के 29 लाख किसानों को फायदा पहुंचेगा। और खुद पीएम मोदी ने ट्वीट भी किया था। उन्होंने कहा था कि इस परियोजना की शुरुआत 1978 में हुई, लेकिन यह परियोजना कभी पूरी नहीं हुई और हमारी सरकार ने इस परियोजना को पूरी करने का जिम्मेदारी उठाई, इसे पूरा किया। और तस्वीरें Uttar Pradesh के Balrampur से लाइव हम आपको दिखा रहे हैं। प्रधानमंत्री मोदी का काफिला वहां पर पहुंच गया है। थोड़ी देर बाद ही पीएम मोदी मंच पर पहुंचेंगे, इस परियोजना का उद्घाटन किया जाएगा। यहां से Uttar Pradesh की जनता को क्या संदेश देते हैं, यह भी देखने वाली बात होगी। 9 जिलों के 29 लाख लोगों को इस परियोजना से लाभ मिलेगा। इस परियोजना से 5 नदियों को जोड़ा गया है। रोहिणी, बाण, गंगा, ये तमाम नदियां हैं जो इस परियोजना से जोड़ी गई हैं। इस परियोजना की लागत जो है वो 9,800 करोड़ बताई जा रही है। तो तस्वीरें Uttar Pradesh के Balrampur से, प्रधानमंत्री मोदी पहुंच गए हैं। थोड़ी देर बाद ही मंच पर पहुंचेंगे और उसके बाद देश की सबसे बड़ी नहर परियोजना का उद्घाटन किया जाएगा, सरयू नहर राष्ट्रीय परियोजना। उनके साथ Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी मौजूद रहेंगे। खुद पीएम मोदी ने ट्वीट किया था, इस परियोजना के बारे में जानकारी दी थी और विपक्ष पर कटाक्ष भी किया था, प्रहार भी किया था और यह कहा था कि यह परियोजना 1978 में शुरू हो गई थी। उन्होंने अपने ट्वीट में कहा था कि आपको जानकर हैरानी होगी कि सरयू नहर राष्ट्रीय परियोजना पर 1978 में काम शुरू हुआ था, लेकिन दशकों तक यह परियोजना कभी पूरी नहीं हुई। खर्च बढ़ गया और लोगों की परेशानी बढ़ गई। जो परियोजना 4 दशक से अधूरी थी, उसे चार साल में पूरा किया गया है। यह खुद ट्वीट किया गया था प्रधानमंत्री मोदी की तरफ से। और आज देश की सबसे बड़ी नहर परियोजना का उद्घाटन करने के लिए प्रधानमंत्री मोदी Balrampur पहुंच गए हैं। लाइव तस्वीरें हम आपको Balrampur से दिखा रहे हैं, जहां पर थोड़ी देर बाद ही पीएम मोदी मंच पर पहुंचेंगे। Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी वहां पर मौजूद होंगे। Uttar Pradesh में जल्द ही विधानसभा चुनाव भी हैं, उससे पहले तमाम विकास परियोजनाओं के लोकार्पण, उद्घाटन, शिलान्यास का कार्यक्रम वहां पर चल रहा है। इससे पहले पूर्वांचल एक्सप्रेस, गोरखपुर में एम्स अस्पताल का उद्घाटन और।